अगर आप लोग भी वेट लॉस करना चाहते हो, वो भी घर का होममेड बना हुआ खाना खाकर और सब कुछ खा पीकर, जैसे कि मैंने किया है अपना 20 केजी वेट लॉस, तो आज की वीडियो सिर्फ आपके लिए ही है। आज की इस वीडियो में आपको मिलेंगी तीन weight loss recipe जिनमें बहुत ही कम कैलोरी है, इजी टू मेक है, बहुत आसानी से प्रिपेयर हो जाती है वो, और उनमें कैलोरी कम है, फाइबर ज़्यादा है, प्रोटीन बहुत ज़्यादा है और इजी टू डाइजेस्ट है, और इनको खाकर आपका वजन बहुत ही ज़्यादा तेजी से कम होगा। तो चलो फटाफट से देखते हैं उन तीन weight loss recipes को जिनको खाकर आप बिना एक्सरसाइज किए भी घर पर रहकर आराम से अपना वजन कम कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कर देना ताकि सभी लोग जो वजन कम करना चाहते हैं उनकी मदद हो सके। और अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे दबाकर ऑल पे प्रेस कर देना। तो चलो फटाफट से शुरू करते हैं अपनी वो तीन weight loss recipe.
तो हमारी पहली रेसिपी है जिसको आप लंच में भी यूज़ कर सकते हो और डिनर में भी। और ये रेसिपी जो है ये हम पालक से बनाने वाले हैं। पालक में आयरन भरपूर मात्रा में होता है और फाइबर भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, जैसा कि आप सबको पता ही है। और इसमें कैलोरी बहुत ही ज़्यादा कम होती है। ये हमारी मेंस्ट्रुअल साइकिल को भी बैलेंस करता है, हार्मोन्स को बैलेंस करता है, हमारी बॉडी में आयरन की जो कमी होती है उसको ठीक करता है, पेट को अच्छे से साफ़ करता है और ये इस इन सब चीज़ों की वजह से ये वेट लॉस में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो पालक, फ्रेश पालक ले लीजिए आप मार्केट से, उसको धो के पत्तों को काट लीजिए या तो आप, या फिर आप ऐसे ही छांट कर नीचे के जो मोटे-मोटे तने होते हैं इसके, उसको निकाल दीजिएगा पत्ते में से, और ऊपर का जो मोटा-मोटा पत्ता होता है उसको अच्छे से धोकर और थोड़ा सा ये इसको दो मिनट ही उबालना है, बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है इसको, ये दो मिनट में ही भाप में ही उबल के अच्छे से पक जाता है। उसके बाद इसको ठंडा करने के लिए हम रख देंगे। इतनी देर में हम तैयार करेंगे इसकी ग्रेवी को, क्योंकि हम बनाने जा रहे हैं पालक पनीर। तो हमने देसी टमाटर ले लिए हैं चार, बिल्कुल लाल, जो कि खट्टे हों। इनको धो लीजिए अच्छे से और काट कर मैंने इनको हरी मिर्च के साथ मिक्सी में पीस लिया था। आप अगर मिर्च को कम खाते हो तो आप या तो लाल मिर्च को अवॉइड कर सकते हैं या फिर हरी मिर्च को, क्योंकि दोनों में ही चटपटापन होता है, तो किसी भी एक टाइप की मिर्च को आप यूज़ कर लेना। इसको मैंने मिक्सी में पीस कर एक स्मूथ सा पेस्ट बना लिया था और उसके बाद जो हमारा पालक उबल चुका था उसको भी ठंडा करके हमने मिक्सी में पीस कर उसका भी एक स्मूथ पेस्ट बना लिया था। तो इसमें हम पालक के साथ ना यूज़ कर रहे हैं पनीर को, और पनीर को भी आपको पता ही है कि वेट लॉस में कितना ज़्यादा मदद करता है। उसमें हाई प्रोटीन होता है, हाई फाइबर होता है, मिनरल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, कैल्शियम अच्छा होता है और वेट लॉस करने के लिए इन सब चीज़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। विटामिन बी ट्वेल्व भी अच्छी मात्रा में होता है।
तो आप इसको एज अ डिनर यूज़ कर सकते हैं। एक बड़ा बाउल भरकर आप रात को यही खा लें। एक तो सुबह आपका पेट अच्छा साफ़ होगा और जब पेट अच्छा साफ़ होता है ना तो वज़न बहुत तेज़ी से कम होता है। साथ ही साथ में ये रेसिपी न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिशन से भरपूर है। अगर आप इसको एज अ लंच यूज़ करें तो आप इसके साथ दोपहर में एक रोटी ले सकते हैं, सैलड ले सकते हैं, फ्रूट्स ले सकते हैं और एक बड़ा बाउल भरकर आप ये पालक पनीर ले सकते हैं। और अगर आप इसको डिनर में यूज़ करें तो मैं आपसे कहूँगी कि रात के टाइम पर रोटी अवॉइड कीजिएगा, आप इसी का एक बड़ा बाउल भर लीजिएगा और अच्छे से पेट भरकर आप इसी को खा लेना। आप यकीन नहीं करोगे, एक महीने के लगातार इसके प्रयोग से ना आपका वज़न इतनी तेज़ी से कम होगा। आप किसी न किसी तरीके से पालक को खा सकते हैं और पालक को खाने का ये बेस्ट वे होता है क्योंकि टेस्ट बहुत अच्छा होता है इसका और ये सबको ही पसंद होता है। तो अब इसको हम कर लेंगे फ्राई, जिसके लिए हमने एक कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल लिया है, देसी घी भी ले सकते हैं। उसमें थोड़ा सा हींग, भुना हुआ जीरा, हल, थोड़ी सी हल्दी, नमक, थोड़ी सी मिर्च और वो जो हमारा पेस्ट था ना टमाटर वाला, मिर्च वाला, उसको डाल के फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा डालेंगे सेंधा नमक। मैं सेंधा नमक यूज़ करती हूँ। अगर आप सादा नमक यूज़ करते हो तो नमक सादा भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना, अगर वेट कम कर रहे हो तो नमक कम खाना, यानी कि नमक की क्वांटिटी थोड़ी सी कम करना, इससे वेट लॉस करने में बहुत ज़्यादा मदद मिलती है। क्योंकि नमक जो होता है वो हमारी बॉडी में ना पानी को स्टोर करने का काम करता है। जितना ज़्यादा नमक खाएंगे उतना ज़्यादा बॉडी में पानी स्टोर रहेगा और फिर जो ब्लोटिंग वाला वेट होता है ना वो बढ़ जाता है बॉडी में। तो इसीलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि अगर वेट लॉस कर रहे हो ना आप तो प्लीज़ नमक और चीनी का सेवन कम से कम कर दीजिए। अब नमक को हम बिल्कुल बंद तो नहीं कर सकते क्योंकि हमको डेली रिक्वायरमेंट में थोड़े से सोडियम की भी ज़रूरत होती है अपनी बॉडी को ठीक से चलाने के लिए, क्योंकि बिना सोडियम के भी बॉडी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। तो नमक को खाना भी ज़रूरी है, बट आप ये ध्यान रखना कि उसकी एक्सेस क्वांटिटी नहीं लेनी है। और मार्केट की जितनी भी चीज़ें होती हैं ना, उन सब में नमक बहुत ज़्यादा एक्सेस क्वांटिटी में होता है और हमें पता नहीं होता और हम अनचाहे जाने अनजाने में बहुत ज़्यादा नमक ले लेते हैं। तो इसीलिए घर का बना हुआ होममेड खाना ही खाइए अगर आप वेट लॉस कर रहे हो। घर का खाना आप आराम से अपने मनपसंद चटपटा बहुत सारी वैरायटीज़ में बना बना के घर पे इजीली सब कुछ खा पी के अपना वेट कम कर सकते हो। और वेट कम करने के लिए ना होममेड डाइट का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अगर वज़न कम कर रहे हो तो घर का बना हुआ सब कुछ खाओ, अपने हाथ से घर पर जो मन हो वो आप बनाओ। पहली बात कि वो प्योर होगा, दूसरी बात उसमें कैलोरी कम होगी और तीसरी बात उसमें नमक भी बहुत आप अपने हिसाब से कम डालेंगे, जिसकी वजह से आपको वेट लॉस करने में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। तो वो जो हमने टमाटर की प्योरी फ्राई की थी, जब वो अच्छे से पक जाएगी, ऑयल छोड़ने लगेगी, तो उसमें अपना पालक डालेंगे और डालेंगे पनीर और फिर ये बन के तैयार है। आप इस तरीके से इसे लंच और डिनर में एंजॉय कर सकते हैं। इसके बाद हमारी दूसरी रेसिपी शुरू होती है और जो हमारी दूसरी रेसिपी है ये हम बनाने के लिए जा रहे हैं राजमा चावल।
इसको भी आप लंच में भी यूज़ कर सकते हो और इसको आप डिनर में भी यूज़ कर सकते हो। अब भैया देखो, जो भी लोग ये कहें ना कि चावल नहीं खाते वेट लॉस करने में, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। चावल भी उतना ही सेफ़ होता है वेट लॉस करने के लिए, जितना कि हम बाजरे की, मक्के की, इन सब चीज़ों की ना रोटी खाते हैं वैरायटी वाली। चावल में विटामिन बी ट्वेल्व भरपूर मात्रा में होता है और भी ऐसे बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं। अगर चावल खाओगे तो बालों की ग्रोथ अच्छी होगी। जो लोग कहते हैं ना हमारे बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं और वेट लॉस कर रहे हैं तो बालों की ग्रोथ रुक गई है, बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, आपने चावल खाना बंद कर दिया होगा। तो चावल में भी वही कैलोरी होती है जो कैलोरी रोटी में होती है, कोई ज़्यादा इतना एक्सेस में कैलोरी नहीं होती। तो आप वेट लॉस करने के लिए चावल भी खा सकते हो और चावल ना बहुत जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है, तो वेट लॉस करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। डॉक्टर्स हमेशा दाल चावल ही खाना प्रेफर करते हैं। और इस चावल के साथ मैं बनाने जा रही हूँ राजमा, जो कि प्रोटीन का बहुत ही अच्छा सोर्स होता है। अब बहुत से लोग पूछेंगे कि राजमा क्या होता है, तो इसे किडनी बीन भी कहते हैं। ये किडनी के शेप का होता है, बड़ा होता है और बहुत ही ज़्यादा हाई प्रोटीन होता है। अगर आप वेजिटेरियन हो ना तो आपके लिए प्रोटीन का बहुत ही अच्छा सोर्स है। तो इसे अपने हिसाब से घर पे जैसा भी आपको टेस्ट पसंद है उस हिसाब से आप इसे बना सकते हैं और अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। बहुत कम क्वांटिटी राजमा से ही हमारा अच्छे से और बहुत देर तक ना पेट भरा रहता है। मतलब ये थोड़ा सा ही खाओगे ना आप तो ही हैवी हो जाएगा। तो मैं आपको जिस तरीके से लगा के बताऊंगी ना भी आगे थाली, उसी तरीके से अपनी थाली लगाना। चावल की क्वांटिटी कम रखना, राजमा की क्वांटिटी ज़्यादा रखना। साथ में थोड़ी सी सैलड ले सकते हैं जिसमें फ्रूट्स या फिर वेजिटेबल्स कुछ भी चीज़ आप ऐड कर सकते हो। और यकीन मानो थोड़ा सा खा के बहुत देर तक आपका पेट भरा रहेगा, आपको बार बार भूख नहीं लगेगी, जिसकी वजह से आपको वेट लॉस करने में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। तो वही सेम तरीका जैसे हम सारी की सारी चीज़ों को बनाते हैं, ऑयल लेंगे, उसमें टमाटर की प्यूरी, सारे के सारे मसाले डालकर फ्राई कर लेंगे। मसाले में वही हींग, जीरा, हल्दी, मिर्च, धनिया, आप चाहो तो उसमें कस्तूरी मेथी भी ऐड कर सकते हो। इधर हमारे चावल भी पक गए थे, जो कि मैं बहुत ही कम से कम पानी में बनाती हूँ, क्योंकि इसका ये जो पानी होता है चावल का, मैंने अपने आपको पहले भी कई बार दिखाया है। मैं इस पानी से बाद में अपने बाल धोती हूँ, जिससे बालों की ग्रोथ बढ़ती है, बाल अच्छे होते हैं, मुलायम होते हैं, झड़ना टूटना बंद हो जाता है। तो मैं आप लोगों से भी कहूँगी कि कम पानी में चावल बनाना, मतलब ये जो पानी फेंक देते हैं ना हम चावल वाला, इसको कम यूज़ करना, जिससे कि वो गाढ़ा गाढ़ा पानी निकलेगा और आप उससे अपने बालों में, फेस पे, हाथ पैरों पर लगा सकते हो। इससे बहुत सारे फ़ायदे हैं, न्यूट्रिशन हमारे बालों को और हमारी स्किन को भी मिल जाता है, जिसको हम ऐसे ही बहा देते हैं नाली में, सिंक में।
तो मैं इस तरीके से ना चावल के ऊपर थोड़ा सा घी भी डाल देती हूँ, जिससे चावल खिला खिला रहता है। और घी तो आपको पता ही है, वेट लॉस के लिए घी खाना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अब जो लोग ये कहें कि भाई वेट लॉस कर रहे हो तो घी नहीं खाना, तो मैं उनको फिर से बता दूँ, भाई घी नहीं खाओगे तो कब्ज हो जाएगी, यानी कि कॉन्स्टिपेशन, और कॉन्स्टिपेशन हो जाएगी ना तो कितने भी उपाय कर लेना वेट कम नहीं होने वाला। इसीलिए घी खाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर वेट लॉस कर रहे हो तो। जितनी भी अपनी रेसिपी बनाओ ना घर पर, वो सरसों के तेल में या फिर देसी घी में ही बनाना, ठीक है। तो वेट लॉस करने में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। तो ये जो मैंने प्यूरी फ्राई कर ली थी उसमें मैंने डाल दिया है राजमा, और फिर इसको अच्छे से पका लेंगे। हरी मिर्च, हरा धनिया ऊपर से डाल लेंगे। आप चाहो तो उसमें पनीर को भी ग्रेट करके डाल सकते हो, अदरवाइज़ ये खुद ही प्रोटीन का इतना ज़्यादा हाई सोर्स है तो इसमें पनीर ऐसा कोई ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। पनीर आप दूसरी रेसिपी बनाकर भी यूज़ कर सकते हो। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमको डेली अपने खाने में प्रोटीन की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा अच्छी रखनी है अगर आपको वेट लॉस करना है। <clears throat> और वेट लॉस करने में देखो दो चीज़ें होती हैं, एक हम अपना वेट कम कर रहे होते हैं और दूसरा होता है कि हम अपना फैट भी कम कर रहे होते हैं। लेकिन वेट कम होने के साथ साथ हमारी मसल्स गेन होती हैं और फैट लटकता नहीं है। और अगर आप यही चाहते हो तो प्रोटीन का अच्छा सोर्स रखना अपने डेली के डाइट प्लान में। सॉरी थोड़ा ना आजकल शादी ब्याहों में जाना आना हो रहा है मेरा, तो मैं ठंडी चीज़ें भी खा लेती हूँ, तो थोड़ा गला ऐसे ही हो रहा है, तो बीच में शायद आपको मेरी आवाज़ थोड़ी सी चेंज नज़र आई हो। तो इस तरीके से ना हम अपना ये राजमा चावल बना लेंगे और क्वांटिटी मैं आपको जैसे दिखा रही हूँ उसी तरीके से आपको अपनी प्लेट में लगानी है। एक प्लेट लेना, बहुत ज़्यादा बड़ी क्वांटिटी की प्लेट मत लेना, उसको इस तरीके से एक कटोरी में चावल भर लेना, फिर पलट लेना प्लेट में और राजमा ले लेना। राजमा को आप ज़्यादा भी खा सकते हो क्योंकि हाई प्रोटीन है, तो इसको आप डबल क्वांटिटी में भी खा सकते हो चावल से। साथ में सैलड ले लेना, क्योंकि मैं इसे एज अ लंच यूज़ कर रही हूँ इसलिए मैं खा रही हूँ फ्रूट्स। रात को मैं सैलड में खाती हूँ वेजिटेबल्स और दोपहर को मैं सैलड में खाती हूँ फ्रूट्स। लेकिन खाना खाने से पहले ही मैं फ्रूट्स खा लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं ये राजमा चावल अच्छे से चबा चबा कर खाती हूँ। अब बारी आती है हमारी तीसरी रेसिपी की। तीसरी रेसिपी में हम बनाने के लिए जा रहे हैं वेजिटेबल राइस, ठीक है। जैसे कि हम सबसे पहले राइस को बॉईल कर लेंगे, या फिर ऐसा भी होता है कि कभी-कभी हमारे घर पर ना हम इसी तरीके से दाल चावल बनाते हैं और राइस बच जाते हैं, तो उसको भी आप ऐसे ही यूज़ कर सकते हो as a weight loss recipe, क्योंकि चावल में कम कैलोरी होती है और जब वो बॉईल हो जाते हैं तो उसमें से जब हम पानी निकाल देते हैं ना तो काफ़ी अच्छी मात्रा में स्टार्च निकल जाता है, जिसकी वजह से कार्बोहाइड्रेट की मात्रा भी उसमें से कम हो जाती है। तो उसे खूब सारी वेजिटेबल्स, खूब सारी कलरफुल वेजिटेबल्स, और आजकल तो विंटर है तो इतनी अच्छी अच्छी वेजिटेबल्स आ रही हैं और वेजिटेबल्स में कैलोरी बहुत ही कम होती है, फाइबर ज़्यादा होता है, वाटर ज़्यादा होता है यानी कि पानी। तो ये सब कुछ हमें वेट लॉस करने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। तो खूब सारी सब्जियाँ काट लो, जो भी आपको पसंद हो, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, खूब सारी सब्जियों को काट लो, उनको अच्छे से फ्राई कर लो। चाहो तो उसमें पनीर को भी ग्रेट करके डाल लो, हरी मिर्च, हरा धनिया सब चीज़ें अच्छे से डाल लो। आपको पता है हरा धनिया खाने से हमारे हार्मोन्स बैलेंस होते हैं लेडीज़ लोगों के, जिसकी वजह से भी हमें वेट लॉस करने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। और जिन लोगों को P C O D, P C O S की प्रॉब्लम है, ब्लीडिंग मतलब मेंस्ट्रुअल साइकिल वाले इश्यूज़ हैं, थायराइड की प्रॉब्लम है, उन सब लोगों को, डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है, उन सब लोगों को ना धनिया ज़रूर खाना चाहिए। और ठंडों में धनिया बहुत ज़्यादा सस्ता हो जाता है, तो आप हरा धनिया ही खा सकते हो अच्छे से। जितनी भी अपनी weight loss recipes बनाओ उनमें खूब सारा हरा, हरा धनिया डालो आप, क्योंकि उसमें इतने सारे न्यूट्रिएंट्स हैं, आपको बहुत सारे तरीके से फ़ायदा करेंगे आपके बालों की ग्रोथ में, आपकी स्किन टोन को सुधारने में, और साथ ही साथ भाई वेट लॉस करने में तो वो सब मदद करेंगे ही। तो मैं आपको बीच बीच में ऐसी बहुत सारी टिप्स देती रहती हूँ। अगर मेरी वीडियोस को ध्यान से सुनोगे ना तो बीच बीच में बहुत सारी ऐसी टिप्स मिल जाएंगी आपको, जिसमें आपको वेट लॉस करने की टिप्स तो मिलेंगी ही, साथ में अदर भी बहुत सारे टिप्स मिल जाएंगी, जैसे मैं हेयर ग्रोथ के लिए, स्किन टोन के लिए, इन सब चीज़ों के लिए भी आप सब लोगों को बीच बीच में टिप्स प्रोवाइड करती रहती हूँ। तो मुझे जो चीज़ें जैसे जैसे ध्यान आती हैं मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि सारी की सारी वीडियोज़ भाई मैं खुद से ही बनाती हूँ, खुद से ही सोचती हूँ कि मुझे आप लोगों को ना क्या दिखाना है, और आप लोगों के इतने सारे मैसेज आते हैं उसके लिए दिल से बहुत ज़्यादा शुक्रिया। बट अभी थोड़ा शादी सीज़न में मैं थोड़ा सा बिज़ी चल रही हूँ और मैं जॉइंट फैमिली में रहती हूँ, आप सब लोगों को पता ही है, तो घर के काम भी बहुत सारे हो जाते हैं। मेरे पास कोई भी मेड नहीं है, तो मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा आजकल वीडियोस बनाने का और फिर उनको एडिट करके आप सब लोगों तक पहुंचाने का। बट मैं, मुझे जैसे भी टाइम मिल रहा है मैं आप लोगों के लिए वीडियोस को शूट कर रही हूँ और आप सब लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा वेट लॉस वाली वीडियोस को पहुंचाने की कोशिश कर रही हूँ। जैसे ही शादी सीज़न थोड़ा सा डाउन होगा ना तो मैं आप लोगों के लिए एक्सरसाइज वाली वीडियोस भी शेयर करूँगी, तो प्लीज़ वेट करना थोड़ा सा और ऐसे ही मुझे सपोर्ट देते रहिए। मुझे आपके प्यार और सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की जो ये तीनों की तीनों रेसिपीज़ हैं ये आपको पसंद आएंगी और आपको मदद करेंगी वेट लॉस करने में। तो सारी की सारी सब्जियों को फ्राई करके उसके बाद हमने उसमें अपने चावल डाल लिए हैं और उनको आप सर्व कर लीजिए इस तरीके से एक प्लेट में। बहुत ज़्यादा बड़ी प्लेट नहीं लेनी, ऐसा नहीं है कि आप वेट लॉस कर रहे हो तो डबल खा लोगे। पहले इस तरीके से एक छोटी प्लेट को भर लेना, उसी को अच्छे से चबा चबा कर खाना। चबा चबा कर खाने से कम खाने में हमारा पेट अच्छे से भर जाता है। तो अगर भूख लगे तो दोबारा ले सकते हैं, बट अगर भूख कभी-कभी ना हम क्या करते हैं कि बड़ी प्लेट में ज़्यादा खाना ले लेते हैं और फिर उसे ख़त्म करने की वजह से हमें वो खाना ही पड़ता है। तो ऐसा ना करें, पहले छोटी प्लेट में खाना लें। अगर उसे खा के भी आपको भूख लग रही है, अच्छे से चबा चबा कर खाएँ, टाइम लगा कर खाएँ और उसको खाने के बाद भी भूख लगे तब और खाना आप ले सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये weight loss recipes आपको बहुत ज़्यादा मदद करेंगी वेट लॉस करने में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, सारे दोस्तों तक शेयर कर देना और मुझे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो चलो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.